एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। इस वीडियो में अपन यहाँ पर बात करेंगे जो ECC इंटरनेशनल T10 का GROUP C का आज के दिन का मैच नंबर चौथा रहेगा, जो खेला जाएगा सर्बिया वर्सेस डेनमार्क के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। पहला मैच अपना उतना अच्छा नहीं रहा, दूसरा मैच अपना बहुत अच्छा रहा। वो तो अपना जो वाइस कैप्टन था ना तकवी, उसकी बॉल पे अगर आप लाइव मैच देख लोगे, एक इतना इजी कैच छोड़ा था भाई, मतलब बिल्कुल इजी, सौ में से मतलब 99 टाइम आप उस कैच को पकड़ोगे, ऐसा कैच उन्होंने छोड़ा था। इस वजह से कुछ कॉन्टेस्ट में आप पीछे रह गए होंगे, अदरवाइज बहुत तगड़ा मैच था। कुछ उसी प्रकार की उम्मीद इस मैच में भी रहेगी, बस आप वीडियो को अच्छे से समझ लेना। सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करना है, क्योंकि फाइनल टीम तो मिलती है वहाँ पर, लेकिन उससे भी ज़रूरी क्या रहता है इन मैचेस में बैटिंग ऑर्डर और कौन पहले बैटिंग कर रहा है, ये दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। बात करें इस मुकाबले की, 10 बजे मैच स्टार्ट होगा। मैच खेला जाएगा काटमा ओवल काटमा में। बहुत अच्छा बैटिंग विकेट रहता है, जैसा कि अपन ने देखा कि चेस कितना ईजी हो रहा है यहाँ पर। एवरेज स्कोर 110 से 130 के बीच में बनता है। 30 मुकाबले यहाँ पर हो चुके हैं, 13 जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने, 17 में चेज हुआ है। सर्बिया की जो टीम है भाई, जितना मैंने इनका पहला मैच देखा बहुत ज़्यादा वीक टीम लगी है, बैटिंग से भी और बॉलिंग से भी। अब इनकी टीम पहला मुकाबला हारी, बुरी तरह से हारी थी, सिर्फ 3 पॉइंट कुछ ओवर में यहाँ पर टारगेट इन्होंने जो दिया था सड़सठ रन का, वो चेज हो गया था। तो इनकी तरफ से ओपन किया था सीमो इवेटिक और उनके साथ में आए थे यहाँ पर अलेक्जेंडर डिसीजा। अब देखो सिमो इवेटिक टीम का कप्तान भी है, 19 रन की अच्छी पारी खेली थी, कुछ अच्छे शॉट्स इसने लगाए थे, लेकिन ये ज़्यादा ओवर अटैकिंग बनने के चक्कर में आउट हो गया चला गया था। आठ टी ट्वेंटी में दो सौ छप्पन रन है और रिसेंट फॉर्म उनतीस इक्कीस सत्ताईस एक उनतीस है। बैटिंग फर्स्ट में आप इनको बिल्कुल रखना चाहोगे टीम में। अलेक्जेंड्रा पहले मैच में तो देखो पहली बॉल पे आउट हो गए और ब्लाउच बहुत अच्छा बॉलर है तो उसकी बॉल पे आउट हो गए, अदरवाइज एक्सपीरियंस है इनके पास टी टेन का। बीस में चार सौ बयासी चालीस का एवरेज है। आज यहाँ पर डनबर है, इसने भी पंद्रह ही रन कर पाया था, हालांकि इसका भी रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, लेकिन पहले मैच में कुछ ज़्यादा खास किया नहीं था। विंटली बर्टन सात रन किए, बॉलिंग करवाने का इनको मौका मिला नहीं था और इनका एक कैच भी छोड़ा था, वो जो कैच छोड़ा था ना मैं आपको बोल रहा हूँ बिल्कुल ईजी, वो इन्हीं का कैच था। दो हज़ार बाईस में इनके नाम दस मैच में एक सौ इकहत्तर इक्कीस का एवरेज दो विकेट है। यहाँ से मैन एजिगो अयो हैं, सात रन इन्होंने किए थे। टी ट्वेंटी I में इनके नाम ग्यारह मैच में एक सौ छः ग्यारह विकेट है और ये बॉलिंग करवाएगा, ध्यान रखना। अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करती है तो ये बंदा बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये मेरे को लग रहा है कि डेथ में आएगा। फिर आएंगे ऐसे नेमंजा जिमोनिक, इनको देखो पहले मैच में एक रन किया, बॉलिंग मिली नहीं थी। सोलह टी टेन में छः विकेट है, दो हज़ार बाईस में दस मैच में एक विकेट है। यहाँ से एक और जो मेन ट्रम्प बन सकता है बॉलिंग फर्स्ट में वो है जोवन रैप। इन्होंने भी देखो मैं आपको बताऊं कि इन्होंने यहाँ पर एक नोट आउट किया था, दस रन तो यहाँ पर टॉक्सिक ने किए थे, ये उल्टा हो गया कि दस किए थे टॉक्सिक ने, ये मात्र एक रन कर पाया था। लेकिन इसका काम मेन बैटिंग नहीं है, बॉलिंग है इसका मेन काम। आठ टी टेन में सात विकेट है, चौदह ओवर डाल के।
यहाँ पर टॉसिक के नाम लास्ट मैच में दस नोट आउट की पारी इन्होंने खेली थी, बॉलिंग ये भी करवा सकते हैं, लेकिन पहले मैच में इनको भी बॉलिंग बिल्कुल भी नहीं मिली थी। फिर आएंगे यहाँ से मतीजा, मतीजा और पीटर नदेल जैकोविक, ये दोनों बहुत यंग प्लेयर है। ये तो जिसमें पंद्रह साल का प्लेयर है, अगर आपने लाइव मैच देखा होगा आपने देखा होगा बिल्कुल मतलब बहुत कम एज का लड़का है ये। दो ओवर इससे डलवाए थे, मेरे को लग रहा नहीं रहा कि मेन मैच जब होगा तभी बॉलिंग डालेंगे, अभी तो क्योंकि इनको पता था कि हम हार रहे हैं तो इन्होंने सिर्फ ट्राई किया है इसको, अगर डलवाते हैं तो भाई मार खाएगा। यहाँ से अलिस्टर हैं, इन्होंने भी एक ओवर डाला, विकेट लेस थे। नौ टी ट्वेंटी में तेरह विकेट है, टी टेन में पाँच, नौ मैच में पाँच विकेट है और मतीजा ने यहाँ पर एक ओवर डाला, विकेट लेस थे। तो अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है जैसा कि उन्होंने लास्ट मैच में किया था, तो मैं यहाँ से रखूँगा सिमो इवेटिक को रखूँगा, अलेक्जेंड्रा को रखूँगा और अद्रियान डनबर, ये सिर्फ तीन प्लेयर मैं इनके रखने वाला हूँ। और अगर आप सेवन फोर वाले कॉम्बिनेशन के साथ खेल रहे हो तो आप एक और प्लेयर या तो विंटली बर्टन को रख लेना या फिर आप नीचे से नीचे से तो मत रखना, एम अयो को रख लेना, इन दोनों में से कोई एक प्लेयर रख लेना अगर पहले बैटिंग करे। और अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो फिर उस कंडीशन में आपके लिए अयो भी इंपॉर्टेंट है और जोवन रैप भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाएंगे। बाकी बेंच पर जो भी प्लेयर्स हैं इनके, इनमें से कोई खेलता है स्टार्ट्स मिल जाएंगे। लास्ट मैच में स्टार्टिंग में डाले थे पीटर नेडल जोकोविक, ए गैजिक और यहाँ से मतीजा। डेथ में मेरे हिसाब से जे जेब और एम अयो आने चाहिए। डेनमार्क की जो टीम है भाई, इन्होंने इटली को हराया है तो बहुत सॉलिड इनकी टीम है। ये समझ लो कि मैच तो ये इजीली जीतेंगे, बस देखना ये होगा कि एक्सपेरिमेंट कितना करते हैं। ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, तो इनकी टीम को आपको ध्यान रखना है कि बैटिंग ऑर्डर क्या है। संगीव ने पहले मैच में अठारह किया, बहुत अच्छे शॉट्स लगाए थे, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। Abdul Hasmi wicket keeping plus सत्तावन not out किया था, सीबीसी का चॉइस है, जैसा मैंने इमरान इमान जोआक को लास्ट मैच में इसीलिए किया था, वो तो क्या उसने विकेट कीपिंग से बिल्कुल पॉइंट नहीं दिए, अदरवाइज वो विकेट कीपिंग से भी पॉइंट देता आपको। जोनस हेनरिक्सन है सत्ताईस not out, एक विकेट इनके नाम था। यहाँ से मैंगस है, इनको बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं मिली थी। दिलावर खान भले ही विकेट लेस रहा हो, लेकिन इसने नवा ओवर भी डाला था पारी में और अच्छा बॉलर है, और सामने क्योंकि अपोनेंट वीक है तो इंपॉर्टेंट रहेगा। नो टी टेन में एक सौ पैंसठ रन ग्यारह विकेट है। साउद मुनीर तो भाई सबसे तगड़ा बॉलर है इनका, ये क्या कटर्स डालता है। लास्ट में मेरे को लगा था कि शायद उतनी बॉलिंग उसको ना दे, लेकिन पूरे ओवर मिल रहे हैं और आठवां और दसवां ओवर डाला था। लक्की मलिक को बैटिंग बॉलिंग नहीं मिली थी। जवाद अली ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, एक ओवर डाला था, विकेटलेस गया था, फास्ट बॉलर है, अच्छी खासी पेस पे बॉलिंग कराई थी। देखते हैं इस मैच में मौका मिलता है नहीं मिलता। अब्दुल्ला महमूद ने भी एक ओवर डाला, विकेटलेस गए थे, स्पिनर है ये। सकीरुल्ला सफ़ी एक ओवर में एक विकेट और एहसान करीमी तीन विकेट थे। अब देखो मैं यहाँ से रख रहा हूँ संगीव, अब्दुल हसमी, जोनासन हेनिक्सन, दिलावर खान, सऊद मुनीर और यहाँ से एहसान करीमी। अब आपके पास दो प्लेयर का और ऑप्शन बचता है जिनको आप लोगे, तो इन तीनों में से कोई दो लेने हैं। अभी के लिए मैं रख रहा हूँ अब्दुल्ला महमूद और सकीरुल्ला सफ़ी, लेकिन यहाँ से जवाद अली सबसे बड़ा ट्रम्प बन सकता है, क्योंकि हो सकता है क्योंकि टीम को पता है भाई सामने अपोनेंट वीक है तो इसको ज़्यादा चांस दे और ये विकेट भी ले जाएगा, क्योंकि बहुत अच्छा बॉलर है ये। स्टार्टिंग के ओवर डालेंगे ई करीमी, जे अली, जे हेनरिक्सन, डेथ में आए थे सऊद मुनीर और डी खान।
एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट, चलेंगे डेमो टीम की तरफ, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलते हैं यहाँ पर डेमो टीम की तरफ। नेक्स्ट स्लाइड में आपको डेमो टीम मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले टेलीग्राम चैनल से जुड़ना ज़रूरी है। अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल पे जुड़ना चाहते हो, वीडियो के टाइटल में जाना, मोर पर क्लिक करना, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। या फिर अगर आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो वहाँ पर जो सबसे पहला कमेंट आपको मिलेगा उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप ईजिली जाकर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अभी देख लेते हैं डेमो टीम। डेमो टीम में अभी के लिए मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है ए हशमी, ए डनबर, बैटिंग सेक्शन से संगीव, ए डिजीजा, एस इवेटिक, ऑलराउंडर सेक्शन से D Khan, A Mahmood, J Hendrickson, bowling section से एस सफ़ी, ई इकराम, ई करामी और यहाँ से Saud Munir. Captain A Hashmi, vice captain यहाँ से एस मुनीर। यहाँ से केवल एक चेंज कर सकते हो आप, जवाद अली को भी इस टीम में ट्राई कर सकते हो, जिनको मैंने अभी के लिए नहीं रखा है। बाकी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। पूरा मैच डिपेंड करेगा टॉस के ऊपर और बैटिंग ऑर्डर के ऊपर, तो टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाना। लिंक जो है टेलीग्राम चैनल का इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में आपको टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। धन्यवाद।